आज हम आपको reference टैप के footnote block के अंतरगत, endnote या footnote के सभी options की जानकारी दे रहे हैं आपने कई बार देखा होगा कि अकबारों में या किताबों में किसी शब्द के आगे star लगा हुआ होता है और नीचे की तरफ उसका अर्थ दिया हुआ होता है उसे footnote या endnote कहा जाता है footnote या endnote से आप अपने file में लिखे गए किसी भी शब्द का मतलब उसी page पर या file के end में लिख सकते हैं इससे या फाइदा होगा कि जब भी आप अपनी file किसी को mail करेंगे या किसी दूसरे वैक्ति को पढ़ने के लिए देंगे तो वो उस शब्द का मतलब नीचे पढ़ सकता है या फिर जब वा उस शब्द पर mouse का arrow लेकर जाएगा तो उसे उस शब्द का मतलब नीचे लिखा हुआ दिख जाएगा तो चलिए इसे practical तरह से समझते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं end note या footnote का use करने के लिए हमें सबसे पहले जाना होगा reference टैप पर, reference टैप पर जाने के बाद आप देखेंगे, हमारे सामने यह आपर एक option दिखाए देगा footnotes block का और उसके अंदर आपको end note और footnote के options आपको यह आपर दिखाए देगे सबसे पहले हम आपको footnote insert करना बता देते हैं, तो इसके लिए मान लीजे हमने यहाँ पर एक document insert किया हुआ है, और जिस word पर भी आप footnote का use करना चाहते हैं, उस word को या तो आपको select करना है, और या तो फिर उस word के आगे आगे आपको click कर देदा है, हमने windows के आगे click कर दिया ह और click करने के बाद हमें जाना है footnote पर और यहाँ पर footnote पर click कर देना है, जैसे हम यहाँ पर footnote पर click करेंगे, तो आप देखेंगे इस page के बिलकुल last में आपको यहाँ पर footnote दिखाई दे जाएगा, यहाँ पर आप उस शब्द के बारे में जो भी लिखना चाहते हैं, वो आप यहाँ पर देखेंगे, विंडोस के आगे आपको यहाँ पर one लिखावा दिखाई दे जाएगा, क्योंकि अभी हमने यहाँ पर सिर्फ एक footnote का use किया है, और जैसी आप अपने mouse का cursor यहाँ पर लेकर जाएगे, तो आप देखेंगे यहाँ पर, आपको footnote दिखाई दे करने के बाद, माल लिजे हम यहाँ पर PC के आगे क्लिक करते हैं, PC के आगे क्लिक करने के बाद, हम यहाँ पर footnote पर जाते हैं, और footnote पर यहाँ पर क्लिक कर देते हैं, footnote पर जैसी हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, तो आप देखेंगे, इस page के बिलकुल last में, आपको यहाँ प पर आप अपना footnote type कर सकते हैं जैसे मालीजे हम यहाँ पर type कर देते हैं personal computer और उसके बाद हम वापस से उसी footnote पर जाते हैं यहाँ पर आप देखेंगे उस footnote के आगे दो लिखावा दिखाई दे जाएगा क्योंकि यहाँ पर हमने अभी दूसरा footnote use किया है और आप आप है page number 3 पर page number 3 पर जाने के बाद हम यहाँ पर password के आगे click करते हैं endnote लगाने के लिए भी आप password को select कर सकते हैं या फिर password के last में आप click कर सकते हैं तो मालीजे हम password के last में आप लिख कर रहे हैं और यहाँ पर reference टैब में हम वापस से footnote block के अंदर यहाँ पर आप बिलकुल last में आपको यहाँ पर endnote दिखाई दे जाएगा यहाँ पर आप जो भी endnote टाइप करना चाहें वो यहाँ पर टाइप कर सकते हैं मालीजे हम यहाँ पर password दे देते हैं excel infotech और इसके बाद हम page number 3 पर आने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर password के आगे endnote आपको ल emoji keyboard के आगे हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर भी हमें एक endnote का यूज करते हैं तो वापस से चले जाते हैं reference tab के endnote वाले option पर और यहाँ पर हम फिर से केक करते हैं जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे excel infotech का जो हमारा पहला endnote लगा था उसके just नीचे आप देखेंगे यहाँ पर आपको दो दिखाई दे जाएगा यानि की दूसरा endnote आप यहाँ पर type कर सकते हैं तो माल लिजे हम यहाँ पर type कर देते हैं इसकी shortcut की तो माल लिजे हम यहाँ पर type करते है windows हमने यहाँ पर emojis की shortcut की लिख दी है और उसके बाद हम चले ज जाएगी जो endnote हमने नीचे type किया था तो यहनी कहने का सीधा मतलब यह है कि अगर आप यहाँ पर footnote का use करते हैं तो footnote लगता है page के बिलकुल last में यानि जिस page पर आप footnote का use कर रहे हैं उसी page के बिलकुल last में आपको footnote का यूज कर सकते हैं, footnote block में आप देखेंगे, यहाप पर आपको एक option दिखाए देगा, next footnote का, इसके बगल में जैसे आप drop down arrow पे click करेंगे, तो आपको यहाँ पर चार option दिखाए देगे, मान लीजे कि आप पहले footnote पर हैं और पहले footnote से आप दूसरे footnote पर जाना चाहते है तो इस option पर जाने के बाद, यहाँ पर जैसी next footnote पर आप click करेंगे, तो आप directly यहाँ पर next footnote पर चले जाएंगे, आप देखेंगे यहाँ पर PC जो था हमारा, वो हमारा दूसरा footnote था, और इसके बाद हम जैसे यहाँ पर previous footnote का यूज करेंगे, तो आप देखेंगे, हमने तो previous footnote लगाय था वो windows लगाय था आप देखेंगे हम windows पर यहां पर जम कर चुक है इसके बाद आप देखेंगे यहां पर हम पहले आज पर हैं और अगर हमें दूसरे end note पर जाना है तो हम यहां पर वापस से इसी option पर जैंगे और यहां पर हम करेंगे next end note जैसे हम यहाँ पर next end note पर click करेंगे तो आप देखेंगे emojis keyboard के आगे हमने यहाँ पर second end note लगा रखा था यह directly हमें उस जगा पर पहुचा देगा इसके बाद अगर आप वापस से उसी end note पर जाना चाहते हैं तो आपको वापस से इसी option पर click करना है और यहाँ पर आपको use करना है previous end note इस पर जैसे आप click करेंगे तो आप देखेंगे हम वापस से पहले वाले end note पर jump कर चुके हैं इसके बाद आप next option यहाँ पर देखेंगे आपके सामने का और option आपको दिखाई देगा show notes का इस पर जैसे आप click करेंगे तो आप देखेंगे हमने जितने भी end note यहाँ पर लगाये हुए हैं उससे भी end note आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे तो इस तरीके से MS Word में आप end note और footnote का यहाँ पर use कर सकते हैं इसके अलावा आप मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप end note या footnote को हटाना चाहते हैं तो वो आप किस तरीके से हटा सकते हैं हमने स्टार्टिंग में Windows पर सबसे पहला footnote यहाँ पर use किया था तो इसको हटाने के लिए आपको यहाँ पर click करना है और अपने keyboard से backspace दबाना है दो बार जैसे आप keyboard से backspace दबाएंगे तो आपका यहाँ पर footnote हट जाएगा सेम इसी तरीके से आप दूसरे page पर जो हमने दूसरा footnote यहाँ पर use किया था हम उसे भी इसी तरीके से हटा सकते हैं आप देखेंगे PC पर हमने यहाँ पर दूसरा footnote यूज किया था तो इसको क्लिक करके जैसे हम यहाँ पर backspace दबाएंगे तो आप देखेंगे आपका यह footnote भी यहाँ से clear हो चुका है इसके लाब अगर आप पेज के last में जाकर के देखेंगे तो यहाँ पर आपको कोई भी footnote दिखाई नहीं देगा और इसी तरीके से page number 1 के अगर last में आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको कोई footnote दिखाई नहीं देगा क्योंकि वहाँ से आपने footnote को clear कर दिया तो यहाँ से भी footnote आपका clear हो जाएगा सेम इसी तरीके से अगर आप endnote को आटाना चाहते है तो यहाँ पर endnote को भी आप यहाँ से अटा सकते हैं आपको यहाँ पर click करना है और अपने keyboard से दो बार backspace दबाना है आप देखेंगे हमारा पहला जो endnote था वो यहाँ से अट चुका है इसी तरीके से हम दूसरा endnote अटा लेते है keyboard के आगे आप देखेंगे यहाँ पर हमने एक और endnote यूज़ किया था तो इस पर जैसी हम दो बार backspace यूज़ करेंगे तो यह endnote भी हमारा यहाँ से हट चुका है अब page के बिलकुल last में मैं आपको जाके दिखा देता हूँ तो आप देखेंगे आपर हमारा कोई भी endnote आपको दिखाई नहीं देगा तो इस तरीके से आप MS Word Mate, endnote और footnote के सभी options का यूज़ कर सकते हैं अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को like, comment, share जरूर कीज़ेगा धन्यवाद